नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका मित्र, आपका सखा, आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं, वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं वास्तु की बात कमल नंदलाल के साथ। और इसी के साथ ही मैं आपको मकर संक्रांति, पोंगल, उत्तरायण की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। सूर्यदेव आप सभी के जीवन में शुभता लाएं और आने वाले जो उत्तरायण के दिन हैं आपके जीवन में उमंग उल्लास भरें। खास बात और विशेष बात, astro tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें Facebook और यूट्यूब पर। और अब हम बात करेंगे सूर्य का मकर संक्रांति मकर राशि में प्रवेश, कैसा रहेगा प्रभाव और किस राशि वालों को क्या करना चाहिए, मकर संक्रांति वास्तु के दृष्टिकोण से क्या है, बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूं। और ये भी बताऊंगा इस बार कि मकर संक्रांति किस पे सवार होके आ रही है और क्या इफेक्ट पड़ रहे हैं उसका वास्तु, astrology, न्यूमेरोलॉजी के बिहाफ पर। चलिए शुरुआत करते हैं। पहली बात, खास बात, इस साल मकर संक्रांति जो है वो 15 जनवरी 2019 को मनाई जाएगी। और मकर संक्रांति जो है आ, उसका अर्थ जो है वो है संक्रांत से, संक्रमण से। संक्रमण का मतलब होता है परिवर्तन, इट मीन्स इन्फेक्शन. आपने सुना है ना कि संक्रमण की बीमारी से पीड़ित हो गया। संक्रमण का मतलब होता है इन्फेक्शन, इट मीन्स ट्रांसफ्यूजन, आगे बढ़ना, एक जगह से निकल के दूसरी जगह जाना। तो इस दिन मकर संक्रांति के दिन जो है सूर्य जो है वो धनु राशि से मकर राशि में प्रवेश करेंगे। धनु मास मलमास खत्म होगा, दक्षिणायन खत्म होगा, शुभता आएगी और सूर्य उत्तरायण हो जाएंगे। 14 जनवरी 2019 सोमवार की रात को आठ बजकर छह मिनट पर सूर्य धनु से निकलकर मकर राशि में आ जाएंगे। इसे संक्रांति पल कहते हैं। और ये जो है ये 14 जनवरी सोमवार की रात्रि को आठ बजकर छह मिनट पर होगा। और ऐसा नियम और शास्त्र कहते हैं कि जब कभी भी संक्रांति पल सूर्यास्त के बाद बने तो अगले दिन संक्रांति पुण्यकाल मनाया जाता है सूर्योदय से ही। तो जो अगला सूर्योदय हो रहा है 15 तारीख को, वो हो रहा है सुबह सात बजकर उन्नीस मिनट पर। और पुण्यकाल जो मुहूर्त रहेगा वो रहेगा दोपहर को एक बजकर सत्तावन मिनट तक। और उस पर भी बेसिकली दो अलग-अलग स्थितियां हैं, महापुण्यकाल और पुण्यकाल। पुण्यकाल जो रहेगा पाँच घंटे ग्यारह मिनट का रहेगा और सात बजकर उन्नीस मिनट से सुबह पंद्रह तारीख को शुरू होकर मध्याह्न साढ़े बारह बजे तक चलेगा। महापुण्यकाल जिसको श्रेष्ठ काल कहेंगे, वो स्नान के लिए, विशेष दान के लिए बहुत शुभ है और सूर्य अर्घ के लिए और स्पेशल उपायों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। वास्तु दृष्टिकोण से सर्वश्रेष्ठ समय है वो है एक घंटा तैंतालीस मिनट का, सुबह सात बजकर उन्नीस मिनट से शुरू होकर सुबह नौ बजकर तीन मिनट तक चलेगा मंगलवार के दिन। और इस दिन अभ्यंग स्नान यानी कि शरीर पर जो है वो तिल का तेल लगाकर स्नान करने का बहुत बड़ा महत्व है। और अगर ये स्नान आप किसी तीर्थ क्षेत्र में करते हैं तो बहुत पुण्य मिलेगा। देखिए, अब आपको समझना होगा, ये बहुत बड़ा प्रश्न है कि इस बार की मकर संक्रांति आपके लिए कैसे रहने जा रही है। ये संक्रांति चौदह तारीख, चौदह जनवरी 2019 की रात को आठ बजकर छह मिनट पर जो है आ, वो संक्रांति पल हो रहा है। उस समय पे बवकरण में संक्रांति हो रही है। बवकरण जो प्रतीक है वो शेर का प्रतीक है और शेर जो है वो राहु को संबोधित करता है। इसलिए इस साल मकर संक्रांति, क्योंकि न्यू ईयर सेलिब्रेशन भी है मकर संक्रांति और कई जगह पे नव वर्ष भी माना जाता है, इसलिए ये संक्रांति राहु को सिंबलाइज कर रही है, शेर पर चढ़ के आ रहे हैं, राजसी है ये संक्रांति। और अश्विन नक्षत्र के अंदर ये संक्रांति पड़ रही है तो खग का साइन है अश्विन नक्षत्र, फायरी है लेकिन बास का साइन है, ये अश्विनी कुमारों का साइन है। इसलिए ये संक्रांति बहुत खास रहने वाली है। क्रूरता, उद्दंडता, बहुत सारी चीजें रहेंगी। सरकार जो है वो कई लोगों पर कर को लेकर बहुत कड़क हो जाएगी इस संक्रांति पे। और साथ बसात में क्या होने वाला है, क्रूरता आएगी, सरकार में भी क्रूरता आएगी, लोगों में भी क्रूरता आएगी और सेना में वीरता का भाव जागृत होगा। साथ बसात में सेना में और लोगों में जो है देशभक्ति बढ़ेगी। इससे मंगलवार को 15 जनवरी 2019 को सूर्योदय के समय बाल्वकरण है। बाल्वकरण इस समय पर, क्योंकि अगला दिन है और जो संक्रांति का मान्य दिन है वो ये है, मंगलवार के दिन संक्रांति चलेगी चीते पे। बहुत फुर्ती से सरकार डेवलपमेंट करेगी, महंगाई से मुक्ति मिलेगी और बड़ी राहत भी मिलेगी।
और खाने पीने की चीज़ों पर बहुत ज़्यादा बजट लो हो जाएगा, किराने की वस्तुओं में बहुत कमी आएगी और डेवलपमेंट भी बहुत अच्छा होगा। अब ये जो जा रही है मकर संक्रांति, ये बुधवार के दिन सुबह सात बजकर उन्नीस मिनट पर जा रही है और उस दिन बेसिकली ये गधे पर सवार होकर निकलेगी। It means जनता बहुत मेहनत करेगी, कोल्हू की बैल बनेगी जनता, लेकिन प्रॉफिट्स बहुत कम मिलेंगे। इस मकर संक्रांति का संकेत ये है। और गधा जो है वो केतु का प्रतीक है, तो इसलिए आपको ये समझना होगा कि मोक्ष में होगी, रिजल्ट्स कम मिलेंगे, मेहनत के भी रिजल्ट्स कम मिलेंगे, लेकिन सरकार अपनी तरफ से बहुत स्पेसिफिकली बहुत अच्छा करेगी। ये संक्रांति कैसे आपके लिए अच्छी होने जा रही है, इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। देखिए, हम जानते हैं कि स्पेशली क्या मेष से लेकर मकर राशि वालों को करना है और उनके लिए क्या अच्छा है, क्या बुरा है, कौन सी डायरेक्शन आपके लिए ठीक है, कौन सी बुरी रहेगी। उसके साथ साथ में वास्तु के क्या रिजल्ट पड़ेंगे ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। और कोशिश ये कीजिए कि थोड़े से उपाय जो मैं आपको बताने वाला हूँ मकर संक्रांति के दिन, विशेष वास्तु के उपाय और ज्योतिष के उपाय और आपके देवता के अनुसार आपके भाग्य जागृत करने वाले उपाय ज़रूर आप कीजिए और आपको बहुत शुभता मिलेगी। मेष राशि वालों से शुरुआत करते हैं। मेष यानी कि एरीज, भगवान श्री हरि नारायण के चित्र पर रेवड़ियां चढ़ाएं आप और रेवड़ियां चढ़ाकर किसी मेहनत कश मजदूर को दान कर दें। इससे बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे आपको और आपकी जो पॉजिटिविटी साइड है, साउथ साइड है, वो एनरिच होगी और साउथ से आपको लाभ होगा, बहुत बढ़िया लाभ होगा। लेकिन नॉर्थ डायरेक्शन से आपको नुकसान हो सकता है, इसलिए थोड़ा सा आप कोशिश ये करें कि नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ कोई बड़ा काम ना करें। बात करते हैं वृष राशि की। क्या करें आप? सिक्कों पर थोड़ा सा इत्र लगा लें और क्योंकि एक दिन जो खास दिन है, शनि का भी दिन है और सूर्य का भी दिन है, तो किसी भी सिक्के पर थोड़ा सा इत्र लगा लें और शनिदेव के चित्र पर या उनके मंदिर में चढ़ा दीजिए। क्या होगा इससे? लक बहुत अच्छी हो जाएगी और आपके लिए साउथ ईस्ट साइड जो है वो बहुत अच्छी हो जाएगी, वेस्ट साइड भी बहुत अच्छी हो जाएगी। लेकिन नॉर्थ वेस्ट साइड आपके लिए बुरी रहेगी, इसलिए नॉर्थ वेस्ट साइड में कोई नया काम ना करें। इस जो मकर संक्रांति पे है, कोशिश कीजिएगा कि गरीबों के अंदर गुलाबी वस्त्र या ऊनी स्वेटर वगैरह कुछ बांटें, कोशिश कीजिए। और तिलों का और उड़द का जितना ज़्यादा दान शनि मंदिर में कर सकते हैं उतना करें। बात करते हैं मिथुन राशि की। आप जान लीजिए आपको क्या करना है। आपको माता महाकाली के चित्र पर तिल के तेल के दीपक जलाने हैं और आप विश्वास कीजिएगा भाग्य जागृत होगा और हेल्थ में सुधार होगा। नॉर्थ आपके लिए बहुत अच्छी डायरेक्शन रहेगी, साउथ से आपको परहेज करनी है। बात करते हैं कर्क राशि की। आपको क्या करना है, भगवान विष्णु हैं, उनके चित्र पर आपको तिल और बतासे चढ़ाने हैं। इससे क्या होगा, सौभाग्य जागृत होगा, दुर्भाग्य आपके जीवन से मिटेगा और आपकी जो मैरिड लाइफ है उसमें शुभता आएगी। आपके लिए नॉर्थ ईस्ट सबसे बेस्ट डायरेक्शन होगी, साउथ वेस्ट थोड़ी सी आपके लिए नेगेटिव डायरेक्शन होगी। बात करते हैं सिंह राशि की। आप क्या करें, आप हनुमान जी के चित्र पर या हनुमान जी के मंदिर पे काजल और रोली चढ़ाइए। इससे क्या होगा, आपकी फैमिली लाइफ अच्छी हो जाएगी। सात ब सात के अंदर एक्सीडेंट्स अगर आपके होते रहते हैं तो उसमें कमी होगी, एक्सीडेंट्स आपके नहीं रहेंगे। आपके लिए ईस्ट साइड सबसे बेस्ट है, वेस्ट साइड में कोई काम मत कीजिए। बात करते हैं कन्या राशि की। आप क्या करें, तुलसी पत्र पर हल्दी लगाकर किसी भी भगवान विष्णु के मंदिर में ज़रूर चढ़ाएं और सात बसात के अंदर इस दिन रेवड़ियां ज़रूर चढ़ाएं। इससे क्या होगा, आपकी पर्सनल लाइफ अच्छी होगी, फैमिली लाइफ में अगर कोई डिस्प्यूट चल रहे हैं वो दूर हो जाएंगे और कर्म क्षेत्र अच्छा हो जाएगा। बात करते हैं तुला राशि की। माता दुर्गा है, उनके मंदिर में या उनके चित्र पर गुड़, शक्कर और तिल चढ़ाइए और ये चढ़ा करके किसी भी सुहागन ब्राह्मणी को दान कर दीजिए। उससे क्या होगा, एक तो फंडामेंटली आपकी सेहत बहुत अच्छी हो जाएगी, धन संबंधित सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। आपके लिए डायरेक्शन सबसे अच्छी साउथ ईस्ट रहेगी, नॉर्थ वेस्ट से थोड़ा सा परहेज करें, गुलाबी कलर आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। क्या करें आप, नारियल पर मौली लपेटकर और साथ में थोड़े से उड़द लेकर भगवान शंकर के, भगवान शिव के शिवालय में शिवलिंग पर इसे चढ़ा दीजिए। क्या होगा, हेल्थ तो बढ़िया होगी ही होगी, आपका पराक्रम बहुत अच्छा बनेगा, घर आपका बनाने का जो सपना है वो पूरा होगा। साउथ आपके लिए बहुत फेवरेबल डायरेक्शन रहेगी, नॉर्थ से थोड़ा सा परहेज करें। बात करते हैं नवी राशि की, धनु की। पानी और तिल के साथ में सूर्यदेव को अर्घ्य दे। तांबे के लोटे में थोड़ा सा पानी ले ले, और थोड़े से तिल डाल लें पीतल के लोटे में, सॉरी, और सूर्यदेव को अर्घ्य दें। इससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा बढ़ेगा। सात ब सात के अंदर प्रोफेशन में तरक्की पाएंगे। नॉर्थ ईस्ट आपके लिए गुड डायरेक्शन है, पीला कलर आपके लिए अच्छा है। काले और वेस्ट डायरेक्शन से आप परहेज करें। बात करते हैं मकर राशि की। आपको क्या करना है, माता भगवती यानी कि किसी भी देवी के मंदिर में या उनके चित्र पर दही और काले तिल ये चढ़ाएं, दही के ऊपर काले तिल छिड़क करके। इससे क्या होगा, आपका सबसे बड़ी बात धन क्षेत्र प्रबल होगा, पैसे बचना शुरू हो जाएंगे, लॉसेस आपके बंद हो जाएंगे। सात ब सात के अंदर वेस्ट आपके लिए बहुत अच्छे डायरेक्शन है। ईस्ट से परहेज करें, काला आपके लिए शुभ कलर है, लाल से परहेज करें। बात करते हैं कुंभ राशि की। तो आपको क्या करना है, आपको माता महालक्ष्मी के चित्र या उनके मंदिर पर गुड़, मूंगफली और उड़द चढ़ाना है। इससे क्या होगा, सौभाग्य में वृद्धि हो जाएगी आपके, आमदनी बहुत मजबूत हो जाएगी। सात ब सात के अंदर अगर किसी के साथ में साझेदारी है वो शुभता आएगी। आपके लिए बेस्ट जो डायरेक्शन रहेगी वो रहेगी west as well as south west. सात ब सात के अंदर नॉर्थ ईस्ट और ईस्ट डायरेक्शन से परहेज करें। काला नीला आपके लिए शुभ, लाल और पीला अशुभ रहेगा। बात करते हैं आखिरी राशि मीन की। आपको क्या करना है, हनुमान जी के चित्र पर या उनके मंदिर में शहद, मिश्री और तिल चढ़ाइए। इससे क्या होगा, बाधाएं खत्म होंगी आपके जीवन से, आपके मन में खुशी रहेगी और आप में पॉजिटिव एटीट्यूड आएगा, नेगेटिविटी खत्म होगी आपके जीवन से। आपके लिए नॉर्थ ईस्ट सबसे बेस्ट डायरेक्शन रहेगी, ईस्ट अच्छी रहेगी। वेस्ट और साउथ वेस्ट से थोड़ा सा परहेज करें। लाल पीला आपके लिए अच्छा और शुभ कलर रहेगा, नीले काले से परहेज करें। तो मित्रों, आज वास्तु की बात कमल नंदलाल के साथ में बस इतना ही। आपको फिर से मकर संक्रांति की बहुत सारी शुभकामनाएं। ईश्वर करे आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी हों। देखते रहे वास्तु की बात कमल नंदलाल के साथ में, और तेज पर भी देखें मेरा प्रोग्राम रोज शाम को चार बजे महाभाग्य। अपने मित्र, अपने सखा, अपने फ्रेंड कमल नंदलाल को इजाजत दीजिए। नमस्कार।